Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि indusind bank का जो है मोबाइल बैंकिंग और क्रेडिट कार्ड का जो पिन है उसको जनरेट करना सीखेंगे कि कैसे जनरेट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले आपको जो है प्ले स्टोर पे से indusind bank का जो ऐप है उसे डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैंने प्ले स्टोर को जो है स्क्रीन पे रख लिया है। अब मैं इसे ओपन करके जो indusind bank का जो ऐप है उसे डाउनलोड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे आपको प्ले स्टोर पे जाके indusind bank टाइप करना है। तो यहाँ पे ये दिख रहा है आपको इंडस मोबाइल डिजिटल बैंकिंग, तो इसको आपको इंस्टॉल करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको जो है इंस्टॉल कर लेती हूँ और यहाँ पे आपको दिखा देती हूँ कितना डाउनलोड्स है। तो ये पचास लाख ये डाउनलोड्स है। तो चलिए अभी इसे हम इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल देख सकते हैं इंस्टॉल हो रहा है हमारा ऐप। तो यहाँ पे जो ऐप है वो इंस्टॉल हो चुका है और मैंने इसको स्क्रीन पे रख लिया है। तो चलिए अभी इसे हम जो है ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे ओपन कर लेती हूँ। तो ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ परमिशंस है जिन्हें आपको अलाउ करना है। तो चलिए यहाँ पे मैंने अलाउ कर लिया है। तो यहाँ पे हमारा जो ऐप है वो ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे ये कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस का पेज है जिसे आपको पूरा पढ़ के यहाँ पे तो ये पूरा पेज पढ़ के आपको जो है I agree पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैंने आपको स्क्रॉल करके सारा दिखा दिया, काफ़ी बड़ा टर्म्स एंड कंडीशन का पेज है। तो यहाँ पे मैंने I agree पे क्लिक कर लिया। I agree पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है। तो यहाँ पे आपने जो अपने क्रेडिट कार्ड में नंबर दिया होगा वो नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं नंबर है उसे डाल के यहाँ पे रजिस्टर्ड पे क्लिक करूँगी। तो यहाँ पे मैंने अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो है उसे टाइप कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हम रजिस्टर्ड पे क्लिक करेंगे। फिर इसके बाद जो हमारा मोबाइल नंबर हमने यहाँ पे टाइप किया है उसके बाद वो वेरीफाई होगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। तो यहाँ पे वेट करने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन, तो यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे मैं न्यू यूज़र हूँ तो यहाँ पे मैं I don't have user I D, तो यहाँ पे हमारे पास कोई यूज़र आईडी नहीं है। अगर आपका पहले से यहाँ पे अकाउंट बना है तो आप ऊपर वाला ऑप्शन टिक करेंगे। फिर इसके बाद जो है यहाँ पे आपको दिख रहा होगा रजिस्ट्रेशन वाला पेज आ चुका है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा थर्ड नंबर पर क्रेडिट कार्ड, तो क्रेडिट कार्ड वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने क्रेडिट कार्ड का नंबर, उसका मंथ और ईयर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे दिख रहा होगा सी वी वी और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के सबमिट करना है। तो यहाँ पे जो डिटेल्स है उन्हें मैंने भर लिया है। यहाँ पे मैंने सबमिट पे भी क्लिक कर लिया है। करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है ना उस पर एक ओ टी पी आएगा। उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे भर के सबमिट पे क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं ओ टी पी भर के यहाँ पे सबमिट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ओ टी पी जो है भर लिया है। इसके बाद यहाँ पे हम सबमिट करते हैं। तो सबमिट करने के बाद यहाँ पे हमारी प्रोफाइल सेटअप होने लगेगी। तो यहाँ पे आपको अगर आप अगर आप स्क्रीन पे सेट पैटर्न रखना चाहते हो तो आप पैटर्न भी रख सकते हैं। अगर आप यहाँ पे एम पिन बनाना चाहते हैं तो एम पिन भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो है सेट एम पिन पे क्लिक करके एम पिन बनाऊंगी। तो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर लेती हूँ सेट एम एम पिन पे। तो चलिए यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे आपको set your six digit M PIN, तो यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट्स का जो है अपना एम पिन बनाना है। जब आप ऐप लॉगिन करेंगे तो ये डिजिट आपको यहाँ पे टाइप करना होता है। तो चलिए यहाँ पे मैंने बना लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं सबमिट पे क्लिक करूंगी। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख सकते हैं खुलकर आ चुकी है। तो चलिए हम प्रोसीड टू लॉगिन पे क्लिक करते हैं। हमने जैसे ही प्रोसीड किया उसके बाद यहाँ पे हमसे एम पिन मांग रहा है। तो हमने जो एम पिन अभी बनाया था ना थोड़ी देर पहले, वो एम पिन आपको यहाँ पे भरना होता है। तो चलिए मैं अपना जो एम पिन है डाल के उसे आगे प्रोसीड करती हूँ। इसके बाद यहाँ पे बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन यानी फिंगरप्रिंट हमारा मांग रहा है। तो चलिए मैं इसे भी इनेबल कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैं फिंगरप्रिंट लगा लेती हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो फिंगरप्रिंट है वो लग चुका है। चलिए यहाँ पे मैं ओके पे क्लिक करती हूँ। तो ओके पे क्लिक करने के बाद जो हमारा ऐप है वो ओपन हो जाएगा। तो यानी हमारा जो मोबाइल बैंकिंग था वो बन चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें अपने क्रेडिट कार्ड का पिन जनरेट करना है। कैसे जनरेट करना है वो हम इसमें देखेंगे, कैसे हम यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं अपने पिन को। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कुछ इसके बारे में, तो ये आप इसे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना क्रेडिट कार्ड का जो नंबर है वो दिख जाएगा और इस कार्ड की जो लिमिट है वो क्या है वो भी मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे चलिए कार्ड डिटेल्स में आपको दिखा देती हूँ मैं। तो यहाँ पे दिख रहा होगा टोटल क्रेडिट लिमिट पचास हज़ार है और यहाँ पे अवेलेबल कैश लिमिट जो है इसकी दस हज़ार है। तो चलिए अब हम कार्ड का पिन जनरेट करते हैं। कैसे जनरेट करना है, तो कार्ड वाले ऑप्शन में आपको जाना है। इसके बाद कार्ड वाले ऑप्शन में आपको दिख रहा होगा क्रेडिट कार्ड। तो चलिए क्रेडिट कार्ड पे आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके पास एक ऐसा पेज खुल जाएगा जिसमें आपका क्रेडिट कार्ड का नंबर, आपका एक्सपायरी, सी वी वी वगैरह यहाँ पे आपको सारी चीज़ें दिख जाएंगी। तो यहाँ पे आपको डिटेल्स दिख रहा होगा। डिटेल्स में यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, जैसे कि यहाँ पे करंट आउटस्टैंडिंग जीरो है, लास्ट स्टेटमेंट टोटल, या मतलब यहाँ पे आपको जीरो जीरो दिख रहा होगा क्योंकि अभी इस कार्ड से कोई भी शॉपिंग वगैरह नहीं हुई है। यहाँ पे अभी अवेलेबल क्रेडिट जो लिमिट है वो पचास हज़ार ही है और टोटल इसकी जो कार्ड की लिमिट है वो पचास हज़ार ही है। तो सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे दिख रहा होगा set reset credit card PIN, तो इसी पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कुछ डिटेल्स भरनी होगी जिसमें आपको अपना सी वी वी, मंथ और एक्सपायरी देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के आगे प्रोसीड करना होता है। तो ये सारी चीज़ें भरने के बाद जैसे आप प्रोसीड करेंगे तो आपका पिन सेट करने के लिए आपसे फोर डिजिट का पिन मांगेगा। तो यहाँ पे आपको अपना पिन बनाना है, तो न्यू पिन और कंफर्म न्यू पिन। तो आपको यहाँ पे अपना मन चाहा आप अपना यहाँ पे पिन बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना पिन जो है बना लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना पिन यहाँ पे बना लिया है। इसके बाद यहाँ पे मैं प्रोसीड करूंगी। तो प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे हमसे फिंगरप्रिंट मांग रहा है वेरिफिकेशन के लिए, तो यहाँ पे मैंने कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आपके मोबाइल पे एक और ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे भरना होता है। तो चलिए ओ टी पी डाल के मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर लेती हूँ। तो ओ टी पी मेरे पास आ चुका है और ओ टी पी मैंने यहाँ पे भर लिया है। तो यहाँ पे मैंने सबमिट भी कर दिया है। जैसे ही सबमिट करेंगे इसके बाद जो आपका पिन है वो सक्सेसफुली यहाँ पे सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो पिन है वो सक्सेसफुली सेट हो चुका है, ये आप देख सकते हैं हमारे पास मैसेज आ चुका है। चलिए हम यहाँ पे ओके कर लेते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऐसा पेज दिख रहा होगा जिसमें आपको दिख रहा होगा व्यू स्टेटस। तो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक करके आपको स्टेटस दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो पिन है वो तो सेट हो चुका है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अप्रूव भी हो चुका है। तो यहाँ पे चलिए हम इसको बैक कर लेते हैं। अब बैक करने के बाद दोबारा से मैं इस ऐप को ओपन करूँगी। तो यहाँ पे हमने जो ऐप है उसे दोबारा ओपन करने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको लॉगिन कर लेती हूँ। तो लॉगिन के लिए आपको जो है आपने जो एम पिन बनाया है वो एम पिन आपको यहाँ पे डालना होगा। तो चलिए यहाँ पे मैं एम पिन डाल के इसे लॉगिन वगैरह कर लेती हूँ, या फिर आप जो है अपने फिंगरप्रिंट से भी इसे लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको लॉगिन कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा रिचार्ज। तो रिचार्ज वाले ऑप्शन में जाके हम यहाँ पे एक छोटा सा रिचार्ज करेंगे ताकि हमारा कार्ड जो है ताकि हमारा जो कार्ड है वो एक्टिव हो जाए। तो चलिए अब रिचार्ज वाले सेक्शन पे जाके हम यहाँ पे दस रुपये का एक छोटा सा रिचार्ज करेंगे। तो यहाँ पे मैंने रिचार्ज पे जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे परमिशंस मांग रहा है। तो चलिए इसको हम अलाउ कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो आप अपना मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे देख सकते हैं हमारा लोकेशन भी आ चुका है कि सिम कौन सी है, कहाँ की है। यहाँ पे मैंने दस रुपये का प्लान जो है सिलेक्ट किया है। इसके बाद यहाँ पे हम प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा अवेलेबल क्रेडिट लिमिट है वो यहाँ पे शो कर रही है। इसके बाद यहाँ पे आप एम पिन डालेंगे, जो आपने एम पिन बनाया था ना वो एम पिन डालना है। तो यहाँ पे जैसे आप एम पिन डालेंगे तो हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा, यानी हमारा जो रिचार्ज है वो सक्सेसफुली हो चुका है। अब चलिए हम बैक होके अब होम स्क्रीन पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे हम होम स्क्रीन पे आ चुके हैं। होम स्क्रीन पे देख सकते हैं रिचार्ज सक्सेसफुल का जो है नोटिफिकेशन भी आ चुका है हमारे पास indusind bank की तरफ से। तो यहाँ पे हमारा जो रिचार्ज है वो सक्सेसफुल हो चुका है। मैं आपको जो है स्टेटमेंट में भी दिखा देती हूँ कि हमने यहाँ पे दस रुपये की जो है पेमेंट कर दी है। तो यहाँ पे चलिए व्यू स्टेटमेंट पे क्लिक कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे मैंने व्यू स्टेटमेंट पे जो है क्लिक कर लिया है। तो व्यू स्टेटमेंट पे क्लिक करने के बाद हमारा ट्रांजैक्शन यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि दस रुपये का जो हमने रिचार्ज है वो किया है। अभी अनबिल्ड ट्रांजैक्शन में आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। तो यहाँ पे मेरा जो रिचार्ज है वो हो चुका है दस रुपये का। तो यहाँ पे मैंने आपको जो है मोबाइल बैंकिंग भी आपको बना के दिखा दिया और कार्ड का पिन कैसे जनरेट करते हैं वो भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। तो यहाँ पे मैंने आपको सारी चीज़ें एक एक करके जो है दिखा दी है। अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आता है कार्ड का पिन जनरेट कैसे करें तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आपको जो है कमेंट में रिप्लाई कर। और इस कार्ड का जो है मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो भी बना रखा है, आप वो वीडियो ज़रूर देखें। अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को जो है ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.